Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे HOME MEDICINES BOX के बारे में और उसके अंदर हम जानेंगे कि किस तरह से हम मेडिसिन किट तैयार कर सकते हैं कि जिसको हम PRIMARY CARE के लिए यूज़ कर सकेंगे। तो प्राथमिक उपचार करने के लिए घर पे ये दवाइयाँ और ये जो किट है वो ज़रूर से आपको बनाकर घर पे रखनी चाहिए कि जिससे जब भी कोई ऐसी मेडिकल कंडीशन प्रोड्यूस होती है तो उस वक्त आप ये मेडिसिन्स को यूज़ कर सकें। तो सीखते हैं डिटेल में HOME MEDICINES BOX के बारे में और जानते हैं किस तरह से आप उसको प्रिपेयर कर सकते हैं। तो expert lecture by AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for be in 2 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो सबसे पहले समझते हैं कि what is first aid. First aid का मतलब होता है कि प्राथमिक उपचार करना। तो प्राथमिक उपचार करना क्यों ज़रूरी है कि जब भी कोई पर्सन को कोई बीमारी होती है या फिर कोई भी ऐसी इंजरी होती है, कोई बीमारी आती है, तो उस वक्त ज़रूरी है कि उसको प्राथमिक उपचार देना, फर्स्ट एड करना ज़रूरी होता है कि कोई इंजरी हो गई है अचानक से तो उस वक्त भी ज़रूरी है उसको फर्स्ट एड करना। कोई सीरियस इलनेस अचानक से हो गई है, कोई बीमारी हो गई है अचानक से, कि चाहे वो माइनर है या फिर सीरियस, तो ज़रूरी है कि पेशेंट की जान बचाने के लिए हमें कोई प्राथमिक उपचार अच्छे से करना चाहिए। तो इसके लिए ज़रूरत पड़ती है ये फर्स्ट एड किट की या फिर मेडिसिन बॉक्स की, कि जिससे आप जो है वो उसका प्रॉपर PRIMARY CARE कर सके। तो PRIMARY CARE ज़रूरी क्यों है? तो उससे आप पेशेंट की जान बचा सकते हैं कि प्रिजर्व द लाइफ, कि यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट लिखा है कि आप जो है वो लाइफ बचा सकते हैं, preserve the life, prevent the condition from worsening and more serious, कि कंडीशन समझो कि माइनर है तो उसको सीरियस होने से आप रोक सकेंगे एंड जो पेशेंट की जो रिकवरी है उसको प्रमोट करवा सकेंगे कि ज़्यादा सीरियस होने से पहले ही आप प्राथमिक उपचार देके उसका काफ़ी हद तक इलाज कर देते हैं। तो फर्स्ट एड बॉक्स या फिर जो मेडिसिन किट हम कहते हैं कि घर पे ही किस तरह से HOME MEDICINES BOX को तैयार करें, तो वो अब जानेंगे हम डिटेल में कि एक ऐसा स्मॉल बॉक्स कि जिसको हम फर्स्ट एड किट भी कहते हैं कि जिसके अंदर सभी ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स भी अवेलेबल हैं, जैसे कि आप उसके अंदर बैंडेजेस वगैरह रखते हैं, प्लास्टर्स रखते हैं, एंटीसेप्टिक वाइप्स वगैरह रखते हैं एंड दूसरे जितने भी इम्पोर्टेंट ज़रूरी इंस्ट्रूमेंट्स हैं जैसे कि थर्मोमीटर वहाँ पे रख सकते हैं, ग्लव्स वगैरह आप रखते हैं। तो ये जो है वो आप जो है वो किसी भी पर्सन की जान जो है वो बचा सकते हैं in emergency as well as also in a normal condition के नॉर्मल कंडीशन हो तब भी और इमरजेंसी के अंदर भी आप जो है वो उसकी जान बचा सकते हैं। तो किस तरह से आप तैयार करते हैं वो जानते हैं। तो कौन से टूल्स इसके लिए ज़रूरी है कि मेडिसिन बॉक्स आपको बनाना है घर पे, फर्स्ट एड किट तैयार करनी है कि जिससे प्राथमिक उपचार हो सके। तो उसके अंदर आप रखें सीजर्स। सीजर्स का होना खास ज़रूरी है कि समझो कि आपको ये ये टैप वगैरह कट करनी है तो उसके लिए सीजर्स की ज़रूरत पड़ेगी। बैंडेजेस वगैरह समझो कि ज़रूरत पड़ने पर कोई कट करना है आपको तो भी ज़रूरत पड़ेगी, तो सीजर्स का होना काफ़ी ज़रूरी है। फिर सर्जिकल कॉटन का होना ज़रूरी है। फिर सर्जिकल कॉटन के साथों साथ सर्जिकल जो गेज आते हैं, सर्जिकल टैप वगैरह आती है, ग्लव्स होते हैं, मास्क होते हैं एंड अलग अलग जो प्लास्टर्स होते हैं अलग अलग साइज़ एंड शेप के, उनको रखना जो है वो काफ़ी ज़रूरी है। फिर जो हम कहें कि ड्रेसिंग पर्पस के लिए आप कौन से रखेंगे कि कोई इंजरी हुई है, ड्रेसिंग करना है तो कौन सा मटेरियल ज़रूरी है, कौन से ऐसे अलग अलग मेडिसिन ज़रूरी कि सबसे पहले तो एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन, तो कोई भी एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि डेटॉल है, सेवलॉन है, तो ये कोई भी एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन की जिससे आप माइक्रोबियल ग्रोथ जो है वो इनहिबिट करवा सके कि जहाँ पे इंजरी हुई है तो वहाँ पे माइक्रोबियल ग्रोथ ज़्यादा ना हो, इसके लिए ज़रूरी है ये एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन का यूज़ करना। फिर उसके बाद वहाँ पे लगाना ज़रूरी होता है एंटीसेप्टिक क्रीम। तो सबसे बेस्ट रहता है ये सोफ्रामाइसिन की। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सोफ्रामाइसिन आप यूज़ कर सकते हैं। फिर सेवलॉन का भी एंटीसेप्टिक क्रीम आता है। फिर ये बैटनोवेट करके भी क्रीम आता है। और जब आपको ड्रेसिंग करते वक्त सबसे पहले इम्पोर्टेंट तो जो सर्जिकल स्पिरिट होता है उससे जो भी अफेक्टेड एरिया है उसको क्लीन करना ज़रूरी है। तो सॉल्यूशन के तौर पे आप डेटॉल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर स्पिरिट जो भी अवेलेबल है दोनों में से वो यूज़ कर सकते हैं। और ये जो तीन क्रीम मैंने आपको बताई, सोफ्रामाइसिन जो क्रीम आती है जो सनोफी का काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है, फिर सेवलॉन का भी एंटीसेप्टिक क्रीम अवेलेबल है एंड जीएसके का ये बैटनोवेट, तो ये तीनों में से कोई भी जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं ड्रेसिंग पर्पज़ से। फिर सबसे इम्पोर्टेंट है कि हैंड सैनिटाइज़र्स का ज़रूरत है। फिर प्रॉपर जो टूल्स की जो हम बात करते हैं कि जो सीजर्स आप देख सकते हैं कि इस तरह की प्रॉपर सीजर्स ज़रूरी है, सर्जिकल कॉटन ज़रूरी है, सर्जिकल कॉटन बैंडेज जो आती है उनका होना ज़रूरी है, सर्जिकल गेज होना ज़रूरी है। फिर ये कॉटन स्टिक के जो स्वैब आते हैं वो खास ज़रूरी है, surgical tape, gloves, surgical mask and जो अलग अलग प्लास्टर्स वगैरह होते हैं, तो ये सभी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वो आप किसी भी PHARMACY से आपको ये सभी जो है वो मिल जाएंगे कि जो आप आपके फर्स्ट एड किट के अंदर या फिर मेडिसिन बॉक्स की जो आप घर पे बनाओगे इसके अंदर ये सभी का होना काफ़ी ज़रूरी है।
फिर आगे बात करें तो फर्स्ट एड किट एंड के अंदर कौन से इंस्ट्रूमेंट्स रखना ज़रूरी है, तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि टेम्परेचर मेज़रमेंट के लिए ज़रूरी है थर्मोमीटर का होना। फिर समझो कि डायबिटिक पेशेंट है आपके घर पे तो ग्लूकोमीटर खास ज़रूरी है कि ब्लड शुगर आप उससे मेज़र कर सकते हैं। फिर ब्लड प्रेशर के घर पे किसी को ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है और हमेशा ब्लड प्रेशर के अंदर प्लस माइनस रहता है, तो ज़रूरी है कि आप ऐसा कोई भी डिजिटल जो ब्लड प्रेशर मेज़रमेंट का जो डिवाइस है वो परचेस कर सकते हैं कि जिससे आप उस वक्त जो पता लगा सके कि ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ हुआ है या फिर डिक्रीज़ हुआ है, तो उसके बेसिस पे आप जो है वो मेडिसिन दे सकेंगे। तो ये ज़रूरी है। फिर नेबुलाइज़र आप रख सकते हैं घर पे, अस्थमा पंप खास ज़रूरी है अस्थमा के पेशेंट्स के लिए। एंड अभी जो लेटेस्ट जो कोविड नाइन्टीन के लिए हम कहें तो ऑक्सीमीटर का भी होना ज़रूरी है कि जिससे आप ऑक्सीजन जो लेवल है वो पता लगा सकते हैं। फिर बात करें अब मेडिसिन्स की, तो ओवर द काउंटर मेडिसिन्स की जो नॉन प्रिस्क्रिप्शन रहती है, तो फीवर है कि बुखार वगैरह होता है तो घर पे पैरासीटामोल के टैबलेट्स ज़रूर से रखें, आइबुप्रोफेन्स के टैबलेट ज़रूर से रखें कि जिससे फीवर होने पर, बुखार होने पर तुरंत ये टैबलेट्स आप उनको दे सकें। तो पैरासीटामोल के बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल होते हैं, तो इसमें से कोई भी मेडिसिन ले सकते हैं कि जिसके अंदर सॉल्ट कंपोजिशन पैरासीटामोल होना चाहिए। एंड आइबुप्रोफेन भी रख सकते हैं कि अगर आपको हेडेक वगैरह भी होता है पैरा फीवर वगैरह के साथ, तो उस वक्त आप आइबुप्रोफेन खा सकते हैं। पेन किलर्स रखना ज़रूरी है और उसमें एसिक्लोफेनेक एंड डाइक्लोफेनेक जैसे टैबलेट इनफ रहते हैं। फिर मेडिसिन बॉक्स में आप रखोगे नोजिया वॉमिटिंग के मेडिसिन्स कि जब समझो कि आपको घर पे किसी को वॉमिटिंग जैसा हो जाता है तो उसको कम करने के लिए बिस्मथ सब सैलिसाइलेट एवोमाइन के जो टैबलेट्स आते हैं वो रख सकते हैं। ऑन्डेनसेट्रॉन भी एक टैबलेट आती है वो भी आप रख सकते हैं। हेडेक के लिए एस्पिरिन है, आइबुप्रोफेन है, फिर के ब्रूफेन करके जो उसका फेमस एक ब्रांड है वो आप रख सकते हैं जब भी आपको हेडेक की कंडीशन वगैरह जो प्रोड्यूस होती है। फिर कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम जो हो जाते हैं तो उसके अंदर सेट्रिजिन इनफ रहता है, लिवोसेट्रिजिन, सेट्रिजिन जो अलग अलग उसके कंपोजिशन है। क्लोरफेनिरामाइन मैलेट के जिसको शॉर्ट में सीपीएम भी कहा जाता है, तो ये सीपीएम के टैबलेट्स भी आप रख सकते हैं घर पे HOME MEDICINES BOX के अंदर। एलर्जी में भी ये सेट्रिजिन काम आता है। सेम लाइक दैट ये जो मैंने सीपीएम की बात की तो सीपीएम भी आप यूज़ कर सकते हैं एलर्जी के अंदर के कोई एलर्जिक रिएक्शंस आपको देखने को मिल रही है बॉडी पर, तो ये ज़रूरी है। फिर वर्टिगो, चक्कर वगैरह आते हैं घर पे किसी को, तो जो बीटा हिस्टिन्स के जो टैबलेट आते हैं, वर्टिफॉल है, वर्टिन वगैरह है, तो बहुत सारे ऐसे चक्कर के मेडिसिन होते हैं, सिन्नारिजिन है, मैक्लिजिन है, तो इसमें से कोई भी मेडिसिन आप रख सकते हैं कि अगर चक्कर का प्रॉब्लम है किसी को, या फिर ये रखना ज़रूरी है कि समझो कि अचानक से किसी को चक्कर वगैरह आते हैं, ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है, समझो कि रात को अचानक से ऐसा कोई प्रॉब्लम हुआ तो आप जो है वो तुरंत चक्कर का जो इलाज जो है ये तीन में से किसी भी एक मेडिसिन को यूज़ करके उस वक्त कर सकते हैं। फिर एसिडिटी के लिए कि जो स्पेशलाइज लेक्चर्स भी बनाए थे हमने कि एसिडिटी का प्रॉब्लम है घर पे तो आप रेनिटिडिन के टैबलेट्स रख सकते हैं, फेमोटिडिन आता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की ये जो एंटासिड सिरप की जो हम बात करते हैं वो इनो रख सकते हैं, सोडा जी भी प्रोडक्ट है फेमस, फिर पेंटोप्राजोल्स के टैबलेट, रेबीप्राजोल, ओमीप्राजोल, तो डिपेंड ऑन यू इनमें से कोई भी। और ख़ास ज़रूरी है कि रेनिटिडिन भी रख सकते हैं, फेमोटिडिन भी रख सकते हैं आप, तो इनमें से कोई भी एक रख सकते हैं। और ये जो प्राजोल्स है वो प्राजोल्स में से एनी वन कोई भी एक रख सकते हैं कि पेंटोप्राजोल इजीली अवेलेबल तो पेंटोप्राजोल, रेबी है तो रेबी या फिर ओमी। और उसी तरह से ये तो कंपलसरी है, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया ज़रूर से आप रखें कि जब भी एसिडिटी का प्रॉब्लम होता है तो टैबलेट समझो कि नहीं लेते तो इससे काफ़ी आसानी से फ़र्क पड़ जाता है और उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी कम होते हैं। फिर इनो या फिर सोडा जी, इन्हीं में से कोई एक रख सकते हैं कि इनो रखो या फिर सोडा जी, जो भी आपको पसंद पड़ता हो दोनों में से कोई एक रख सकते हैं कि जब आपको गैस ट्रबल जैसा लगता हो, एसिडिटी जैसा लगता हो, तो ये भी एक काफ़ी असरदारक साबित होता है। फिर ये डाइजिन्स के टैबलेट आते हैं, वो भी बहुत सारे लोग खाते हैं। फिर दूसरे मेडिसिन की बात करें कि जो नॉन प्रिस्क्रिप्शन रहती है ओटीसी डायरिया के लिए, स्टमक पेन वगैरह के लिए, तो डायरिया समझो कि किसी को हो जाता है तो लोपरामाइड के टैबलेट रख सकते हैं। और प्रिस्क्रिप्शन बेस में से तो आपको पता ही है कि मेट्रोनिडाजोल, कि मेट्रोनिडाजोल समझो कि आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स ने प्रिस्क्राइब की थी आपको, तो मेट्रोनिडाजोल के भी टैबलेट रख सकते हैं लेबल लगा के कि जब भी फीचर में कई बार ये डायरिया जैसा प्रॉब्लम हो तो आप ये यूज़ कर सकते हैं मेट्रोनिडाजोल को। फिर ज़रूरी है ओ आर एस सॉल्यूशन का रखना घर पे कि जब डायरिया होता है तो ओ आर एस खास ज़रूर पड़ता है, और जिंक के टैबलेट। फिर ये बिस्मथ सब सैलिसाइलेट, पेप्टोबिस्मोल ये वगैरह आप रख सकते हैं। एब्डोमिनल पेन होता है कि जो स्टमक पेन की जो हम बात करते हैं तो उस वक्त डाइसाइक्लोमिन के 20 मिलीग्राम्स के टैबलेट। उसी तरह से जो पीरियड्स के दौरान जो पेन होता है, पेनफुल पीरियड्स की जो कंडीशन होती है, क्रैम्प्स वगैरह आते हैं, तो उस वक्त भी डाइसाइक्लोमिन यूज़ कर सकते हैं, या फिर डाइसाइक्लोमिन सूट नहीं करता तो एसिक्लोफेनेक के टैबलेट आप खा सकते हैं।
कॉन्स्टिपेशन हो रहा है तो कोई भी लेक्साटिव रखे, जैसे कि कैस्टर ऑयल का इमल्सन, कायम चूर्ण है, बिसाकोडिल के जो टैबलेट्स आते हैं, डॉक्यूसेट के टैबलेट्स वगैरह आते हैं, फिर डुलकोलेक्स करके उसका प्रोडक्ट है, स्टूल सॉफ्टनर और लिक्विड पैराफिन के इमल्सन्स, कैस्टर ऑयल के इमल्सन्स बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल है कॉन्स्टिपेशन के लिए। उसमें से कोई भी आप एक या दो रख सकते हैं मेडिसिन बॉक्स के अंदर। फिर ओटीसी मेडिसिन हम देखें नॉन प्रिस्क्रिप्शन ड्राई कफ के लिए, कि आपको कफ की कंडीशन है कि कफ जैसा हो रहा है तो उस वक्त ये डेक्स्ट्रोमिथोरफान जो है उसके कफ सिरप या फिर कोडिन फॉस्फेट वाली कफ सिरप जो है वो आप ले सकते हैं कि जिसके साथ कॉम्बिनेशन में एंटीहिस्टामाइंस भी होते हैं, डीकंजेस्टेंट होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि डेक्स्ट्रोमिथोरफान यहाँ पे है, उसके साथ क्लोरफिनारामाइन मेलेट है जो एंटीहिस्टामाइन है, फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड है, और ये सभी का ये कॉफरिल डी करके सिरप है कि जो कफ के कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं। और जो वेट कफ के लिए भी बहुत सारे एम्ब्रोक्सोल के जो कफ सिरप्स होते हैं, गुएफेंसिन वाले होते हैं, तो वो कफ सिरप आप ले सकते हैं। फिर स्किन बर्निंग कि अचानक से समझो कि घर पे कोई बर्निंग का प्रॉब्लम हुआ है, माइनर स्किन बर्न हुई है, तो उस वक्त आप फर्स्ट एड कर के लिए सिल्वर सल्फाडायजिन के क्रीम ज़रूर से रखें। तो उससे फ़ायदा ये होगा कि जब तक पेशेंट को आप हॉस्पिटल नहीं ले जाते, घर पे है अभी, तब तक जो है वो ये क्रीम से उसको काफ़ी राहत होगा। और समझो कि घर से हॉस्पिटल लाने ले जाने में जितना टाइम लगता है उस दौरान भी समझो कि आप ये क्रीम लगाते हैं तो भी पेशेंट को काफ़ी जो है वो रिलीफ मिलती है। तो ये सिल्वर सल्फाडायजिन के बहुत सारे अलग अलग ब्रांड्स होते हैं कि यूजुअली वन परसेंट स्ट्रेंथ में ये मिल जाता है आपको। सिल्वाडिन करके भी ये प्रोडक्ट आता है, सिल्वर सल्फाडायजिन उसके अंदर मेन सॉल्ट कंपोजिशन रहता है। और ये आपको बर्नॉल का तो पता ही होगा कि वो भी काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है कि जब आपको ऐसी कोई जलन होती है स्किन बर्निंग के कारण तो उसमें यूज़ कर सकते हैं। फिर ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशंस का होना ज़रूरी है घर पे कि मेडिसिन बॉक्स आप बनाते हो तो उसमें ओ आर एस के पाँच या दस जितने पैकेट ज़रूर से रखें कि जब भी कोई वीकनेस जैसा फील हो रहा है, फटीग जैसा आपको फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि एनर्जी काफ़ी कम हो गई है बॉडी के अंदर, तो ओ आर एस एंड ग्लूकोज का कॉम्बिनेशन आप ले सकते हैं कि जो इलेक्ट्रोलाइट सप्लीमेंट्स का काम करेगा। और ग्लूकोज का भी होना जरूरी है कि समझे कि घर पे ब्लड डायबिटीज़ का कोई पेशेंट है और अचानक से ब्लड शुगर कम हो रही है तो उस वक्त भी ये ग्लूकोज पाउडर जो है वो आपके लिए फर्स्ट एड का काम करेगा हाइपोग्लाइसेमिया के कंडीशन में कि जब पेशेंट का ब्लड शुगर जो है वो काफ़ी कम हो जाता है। फिर कैलेमाइन लोशन के समझो कि खुजली हो रही है, इचिंग हो रही है, स्किन डिसीज जैसा हो रहा है, तो मेडिसिन्स खाने से पहले ज़रूरी है कि कैलेमाइन लोशन लगा सकते हैं और कैलेमाइन लोशन ना लगाओ और बीटेक्स रखोगे आपके घर पे तो भी चलेगा, because बीटेक्स के बहुत सारे मल्टीपल यूज़ है कि एक्जेमा भी यूज़ होता है, रिंग वॉर्म होता है, इचीज़ होता है, कोल्ड क्रैक्स होते हैं, पिंपल्स, तो ये सभी के ऊपर ये वाइट ऑइंटमेंट के जो बीटेक्स उसका फेमस ब्रांड है वो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर ग्लिसरीन रख सकते हैं माउथ अल्सर्स के लिए। बर्निंग सेंसेशन ऑन स्किन की स्किन ऊपर जलन हो रही है तो उस वक्त आप वहाँ पे ग्लिसरीन लगा सकते हैं और बर्निंग में भी ज़रूरी है और साथों साथ माउथ अल्सर्स पे भी आप ग्लिसरीन लगा सकते हैं। ड्राई स्किन के लिए भी ग्लिसरीन को यूज़ कर सकते हैं। फिर आयरन फॉलिक एसिड्स के टैबलेट ज़रूर से रखें HOME MEDICINES BOX के अंदर, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स रखें, also use for vitamin deficiency और समझो कि माउथ अल्सर्स वगैरह होते हैं उस वक्त भी ये iron folic acid and B complex की जो टैबलेट है वो काफ़ी असरदार साबित होते हैं। कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बीकोसल्स के जो कैप्सूल्स आते हैं कि मुंह के अंदर कई बार आपको छाले हो जाते हैं तो उस वक्त ये टैबलेट से आप उसको ट्रीट कर सकते हैं। एनीमिया की कंडीशन, माउथ अल्सर, फटीग, थकान है तो ये सभी के अंदर ये मेडिसिन्स जो है वो इफ़ेक्टिव साबित होती है। फिर पेन किलर स्प्रे आप देखो तो बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल है अभी तो पेन किलर स्प्रे के, तो ये भी काफ़ी असरदार साबित होते हैं। जैसे कि आप वॉलिनी का देख सकते हैं, ओमनी जेल है, मुंह के स्प्रे अवेलेबल है, रिलीफ स्प्रे करके बहुत सारे आ जाएंगे। उसी तरह से ये जेल है कि कॉम्बिफ्लेम के जेल होते हैं, आयोडेक्स का होता है, वोविनी है, वॉलिनी है, मूव है, पेन केयर जेल है। फिर हेडेक वगैरह के लिए बाम का होना भी ज़रूरी है मेडिसिन बॉक्स के अंदर कि अलग अलग बाम आते हैं, ऑइंटमेंट, जेल कि जैसे झंडू का प्रोडक्ट है, टाइगर है, हिमालय के पेन बाम आते हैं, अमृतांजन के आते हैं, तो बहुत सारे ऐसे बाम कि आपको जो भी अच्छा लगता हो वो यूज़ कर सकते हैं। फिर कई बार क्या होता है कि आप लंबे समय तक मोबाइल यूज़ करते हैं, कंप्यूटर स्क्रीन को यू के सामने बैठकर ऑफिस वर्क्स वगैरह करते हैं, ऑनलाइन सेमिनार्स अटेंड करते हैं, तो कई बार क्या होता है कि जो ऑनलाइन काम करके आँखों के अंदर समझो कि आपको ड्राइनेस जैसा लगता है, तो वो ड्राइनेस को प्रिवेंट करने के लिए ये आई ड्रॉप्स आप यूज़ कर सकते हैं, कार्बोक्सीमिथाइल सेल्यूलोज। तो जब भी आपको ऐसी एक्टिविटीज़ करनी पड़ती है बार बार कि जिससे आँखें जो है वो आपकी ड्राई हो जाती है, तो उस वक्त ये कार्बोक्सीमिथाइल सेल्यूलोज के आई ड्रॉप्स घर पे ज़रूर से रखें कि जो ट्रीट करेगा आपकी कंडीशन ऑफ ड्राई आइज़ कि जो विंड पवन के कारण हो जाती है कि काफ़ी समझो कि आपको टू व्हीलर के ऊपर ट्रैवल करना होता है, भले आप गॉगल्स या हेलमेट यूज़ करते हैं बट फिर भी आंखों के अंदर हवा जाने से आपको ऐसा फील होता है।
कि आपकी आंखें ड्राई हो चुकी है सन के कारण, हीटिंग या फिर एयर कंडीशनिंग के कारण, कंप्यूटर का एक्सेसिव यूज़, रीडिंग एंड कुछ मेडिकेशंस के साइड इफेक्ट्स ऐसा फील हो रहा है तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। फिर सबसे इम्पोर्टेंट सैनिटरी पैड्स का होना ज़रूरी है कि मेडिसिन बॉक्स के साथ साथ आप सैनिटरी पैड भी ज़रूर से रखें घर पे। फिर आर एक्स ओनली मेडिसिन की बात करें तो डायबिटीज़ रिलेटेड जो भी आपके मेडिसिन है वो ज़रूर से अच्छे से बॉक्स बनाकर रखनी चाहिए। हाइपरटेंशन की दवाइयाँ और प्रॉपर टाइम के उसको लेनी चाहिए। चेस्ट पेन के लिए नाइट्रोग्लिसरीन की जो सबलिंगुअल टैबलेट के ऑलरेडी आपने देखा ही होगा कि PHARMAROCKS के चैनल पे ये सभी डिसीज़ के ऊपर ऑलरेडी इंडिविजुअल लेक्चर है और आपको ये मेडिसिन चल रही है तो वो खास ज़रूर से रखें। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन तो नॉर्फ्लॉक्स के जो टैबलेट आते हैं, पेप्टिक अल्सर्स के लिए जो भी हमने बात की थी कि पेंटोप्राजोल, ओमीप्राजोल जैसे मेडिसिन रख सकते हैं। फंगल इन्फेक्शंस के लिए फ्लूकोनाजोल के जो टैबलेट्स वगैरह आते हैं या फिर एंटी फंगल क्रीम्स वगैरह आप रख सकते हैं। क्लोट्राइमाजोल या फिर वजाइनल इन्फेक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। Respiratory tract infection, TB, heart related problem हो, eye infection, ear infection, skin, migraine की जो सभी के लिए प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस भी जो होती है, तो आप अच्छे से डायग्नोसिस के बाद जो भी आपके मेडिसिन है वो भी HOME MEDICINE BOX के अंदर की, जिसको आप फर्स्ट एड किट भी कह सकते हैं, फर्स्ट एड बॉक्स भी कह सकते हैं, जिसके अंदर रख के आप जो है उसको यूज़ कर सकेंगे। तो ये था special lecture about the home medicine box. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के आप ऊपर। So good luck and all the best.